प्रमोटर ने स्टेक की जगा चार फर्म खरी दी हाई दिस इस देव एंड वाचिने टेटरस तैरी और आज हम बात करने वाले ब्लैटकॉम ग्रूप के स्टॉक की ऊपर क्या हुआ है बीसी जी में आखिर सेर की जगा फर्में क्यों खरी दी गई इसकी ऊपर डीटेल में बा इसकी बारे में बाद समझने हमें तो देखिए एक एक करके हम ध्यान से जो इसके बारे में दिया गया है इन कॉमो सेल्स कलपना कॉमो सेल्स और सालनी सेल्स यहां पर चार जो है वो फ़र्म के नाम दिये गए हैं और इन में क्या हुआ क्या है प्रोमोटर ने एक्चुली यहां पर जो सुरेश कुमार रेड़ी है उन्होंने इन फ़र्म है जो चार जो फ़र्म के नाम दिये इन में इस सेदारी खरीद ली है ध्यान रखिएगा अब यह बहुत चौकाने वाली बात है और यहां पर कई सारे सवाल खरीड़ खड़े हो जाते कि ऐसी कंपनियों में ऐसे जो फर्म्स है उनमें यहां पर जो है सुरेस कुमार रेटी ने खरीदारी क्यों करी है 95 परसेंट तक इन जो यहां पर जो फर्म्स है उनमें खरीदारी कर डाली है तो इसका रीजन यहां पर जो है मैं आपको बताने वाला हूँ और यहां पर क्या हुआ है कितना यह जो चार्ज जो दी गए यह ना यह फर्म कितना ब्राटकॉम ग्रूप के शेर्स वोल्ड करते थे इनके बाएर पूरी डीटेल है तो पहला हम देखेंगे अरादना कॉमो सेल्स और देखे अरादना कॉमो सेल्स के पास थे ब्राटकॉम में जो है वो लमसम लमसम फाय पॉइंट टविटी परसेंट स्टेक जो है वह ओन करते हैं यानि 6 करोड 25 लाग शेर जो है अराधना कौमों सेल्स के पास थे ब्रैटकॉम ग्रुप के और अराधना कौमों सेल्स में 80% सिदारी जो है वह यहां पर प्रमोटर रियानी जो सुरेश कुमार रेड़ी जो है रेड़ी जी उन्होंने यहां पर पूरी 87% स्टेक अराधना कौमों सेल्स की खरीद ली अब ऐसा क्यों हुआ यहां पर आप कहें कि इन में खरीदने की क्या जरूर थी समझ में नहीं आ रहा है इसका रीजन जो है समझने में बहुत टाइम लग गया इतनी दिर से मैं सान था तो यहां पर थोड़ा सumbles को स पहले अब कहला पर उसमें नहोंने इस्टेक क्यों ञाई कियोग घर्छ किया है इसका अम समझेंगे लेकानcc सब्सक्राइब सुन सेल्स में यहां पर नाइन टी फाइब परfertू परसेंट स्टेक है वह ओं कर ली है शुरेष कुमार रेडि जीन है और सिस्ट ती त्रा सुरिष कुमार रेड़ी जी ने वह एक्वायर कर लिए तीसरा आपका कलपना कौमों सेल्स देखिए इनके पास वह ब्रैटकॉंग ग्रूप की टू पॉइंट सिक्टी परसेंट इस टेक जो है वह ओन करती थी यह फर्म और सुरिष कुमार रेड़ी जी ने यहां पर 95 परसे इसके अंदर भी सुरिष कुमार रेड़ी जी ने ओन करी और यह फर्म जो है वह ब्रैटकॉंग ग्रूप के धाई करोड शेर्स जो है वह ओन करती थी तो अब देखिए अब यहां पर सवाल उठता है क्या सुरिष कुमार रेड़ी जी ने पैसे बरबात कर दिये इन फर्म उनके खरीदिने का कुछ मतलब था देखिए हमने देखा कि यहां पर जो चार फर्म थी उनमें जो है वह स्टेक जो है वह खरीदी गई लगवल लगवल 87% एक में खरीदी और बाकी सम्में जो है वह 95% खरीदी और यहां पर जो है मैंने यह आकड़ा नहीं लगाया है कि प इन चार फर्म की जो स्टेक अरम पूछें तो 14 से 16% के आसपास की स्टेक जो है वो ब्रैटकॉम ग्रूप की यह फर्म जो है वो ओन करती थी अब इतना बड़ा चंक जो है वो यहां पर यह फर्म ओन करती थी जिनका कोई लेना देना नहीं था ठीक ना अब अगर हम एक खरीद है तो यहां पर जो है काफी जादा यहां पर जो है बाव ऊपर चला जाएगा ठीक ना ब्रैटकॉम ग्रूप का तो यहां पर प्रमोटर इस्टेक बाई थोड़ा सा हलवली मच सकती थी ऐसा यहां पर मुझे समझ में आता है कि यहां पर जो डिरेक्टली जो है वो को खरीद लिया गया है तो इसका मतलब है कि यह सोचेस कुमार रेटी जी के पास है तो बिना कुछ सोर सरावा करे यहां पर फर्म्स को ही खरीद लिया गया है और फर्म को खरीदे का मतलब जो है इस्टेक को खरीद लिया है ब्रैटकॉम ग्रूप की तो यह मुझ को यहां पर जो है वो समझें आता है कि ब्रैटकों में चुप-चाप से यहां पर जो है प्रोमोटर बाइंग हुई है वह भी किस तरीके से firms की सदारी पूरी फॉल्म स्की जो है वो इससदारी खरीद द कैंकर सारी पर्म्स जो हैं मिलाकर 16% के असपास ब्रैट को ओन करती थी तो पूरी फंस को खरीद लिया गया तो आप ऐसा तो है निकिक फर्म्स का जो है वो कोई शेर प्राइस पहले से लिस्टा जो की उचल जाया तो ऐसा ही हुआ है silently यहाँ पर प्रोमोटर जो है उन्होंने यहाँ पर फंस को ही खरीद डाला है पूरी तरह के से और वो जो फंस है उनको अपने प्रोमोटर इस्टेक में डाल दिया तो इसमें कोई हम मैं पहले यह सोच रहा था कि इतने इन नाम से आने से ब्रैट कुम गुरूप पर कोई अस पहले अगर यहाँ पर मार्केट में खरीद तो यह खावर आदी कि प्रोमोटर ने स्टेक बढ़ाई है तो यह फिर यहाँ पर जो है थोड़ा सा और ऊपर थोड़ा सा यहाँ एक बल मिलता 16 परसेंट इस्टेक को खरीनने का मतलब है बहुत यहाँ पर प्राइसिंग जो है यहाँ पर जो है शेर खरीदने के लिए शेर ओपन मार्केट में नहीं खरीदे हैं बलकि फर्म को खरीद लिया गया है चारों फर्म के पास कुल मिलाकस 16% के आसपास की स्टेक जो है वो ब्रैटकों गुरूप की थी और पूरी पूरी फर्में जो है वो सुरेश कुमार रेड की एक तरीके से बायंग हुई है साइलेंट बायंग कहें उसे और यहां पर एक अच्छी बात है कि सो रुपकर यह तक यह नहीं तक ने वाला है क्योंकि इसका सर्कुर्प ओपन था लेकिन यहां पर टिक ग्या है बहुत से लोगों यह बास समझ में आई हो कि अभी भी यहाँ पर share own करते थे तो एक confusion एक miss way से यहाँ पर जो है कुछ लिया जा सकता है एक तरीके से लेकिन यहाँ पर कोई भी miss way का यहाँ पर जो reason नहीं है यहाँ पर सीधी सी बात है अगर आपको समझ नहीं है तो एक बार थोड़ा सा पीछे इसमें चले आईगा दस बार सेकंड पीछे और यहाँ पर जो है शौटली वाला समझ लीजेगा तो अगर आपको इस वीडियो में कुछ पूछा हैं कुछ बता हैं कुछ कहेंगा तो प्लीज कमें सेक्शन में केईगा और आप दीजो में जाया वीडियो देखने के लिए बहुत धन्माद दोस्तों